नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश जाट, आपका मैथ्स टीचर, एक बार फिर MGCI के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग गुणोत्तर श्रेणी जियोमेट्रिक प्रोग्रेशन जीपी का फिफ्थ वीडियो लेक्चर स्टार्ट करने जा रहे हैं। उसमें हम जीपी का एक इंडिपेंडेंट टॉपिक, जिसको हम लोग गुणोत्तर माध्य Geometric Mean कहते हैं, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। हम उसके बारे में कुछ ऐसे क्वेश्चन भी डिस्कशन करेंगे जिस पे नॉर्मली ध्यान नहीं दिया जाता है ना। जैसे सबसे पहले हम गुणोत्तर माध्य मतलब Geometric Mean का फार्मूला डिस्कशन करेंगे, लेकिन वो फार्मूला हम दो केस में डिस्कशन करने वाले हैं। कितने केस में? दो। दो केस कौन से हैं? एक केस पे नॉर्मली हमारा ध्यान जाता है सिर्फ गुणोत्तर श्रेणी, मतलब जब सीरीज स्पेशली कैसी बने जीपी, तब हमारा ध्यान जाता है। लेकिन दो केस हमारे बनते हैं। यदि सीरीज आप, आपकी जीपी बनती है तो भी आपको फार्मूला पता होना चाहिए, बट कभी ऐसी वैल्यूज दे दे जो ना जीपी में हो ना एपी में हो, कहने का मतलब उसमें कोई पैटर्न है ही नहीं, वो कोई भी प्रोग्रेशन या सीरीज नहीं होती है, तो उस केस में फार्मूला कौन सा होगा वह भी आपको पता होना चाहिए। और दोनों फार्मूले लगभग सेम है, बस हमको थोड़ा सा ध्यान देना है। तो पहले हम गुणोत्तर माध्य मतलब जीएम का फार्मूला उस केस में देख रहे हैं जब सीरीज आपकी एपी हो, जीपी हो या एपी जीपी कुछ भी नहीं हो, मतलब हर जगह ये फार्मूला काम करने वाला है। फार्मूला क्या है वो जीएम का? सभी पदों का गुणनफल घात में एक बटे एन, एन मतलब पदों की संख्या, product of all terms to the power one upon to the power one upon number of term. इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, वन अपॉन एन को क्या लिख सकते हैं, इसका एंथ रूट लिख सकते हैं। तो जितने भी टर्म्स है सभी का प्रोडक्ट करके उसका एंथ रूट आप निकाल लोगे तो आपको जीएम मिल जाएगा। और यह जो फार्मूला फिर रिपीट कर रहा हूं, यह फार्मूला जीपी में भी काम करेगा, एपी में भी काम करेगा, एचपी में भी काम करेगा, या कोई और सीरीज जो इन तीनों से भी अलग है, सब जगह फार्मूला काम करने वाला है। एक्चुअली यही मेन फार्मूला है। फिर इसमें से शॉर्टकट के रूप में एक फार्मूला फिर डिराइव किया गया, बट वो फार्मूला कब काम करता है? जब सीरीज सिर्फ कैसी हो, जीपी। तो वहां हम लोग क्या करते हैं, जैसे यहां सभी जो पद है उनको अपने को मल्टीप्लाई करना पड़ता है। यहां पहले पद और लास्ट पद दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। अब यहां हमने सीख लिया जितने भी पद का गुणा करेंगे घात में, जैसे तीन पद है तो घात में एक बटे तीन, दो है तो एक बटे दो, दस पद है तो घात में एक बटे दस। तो यहाँ कितने पद ले रहे हैं? सिर्फ दो, एक पहला और एक आखिरी। तो स्वाभाविक है दो पद लेंगे तो घात में एक बटे दो, तीन पद होते जैसे ए बी सी तो घात में एक बटे तीन हो जाता। सिंपल थ्योरी है ना। तो यह जो फार्मूला है यह सिर्फ कब काम करेगा? जीपी के लिए। क्या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ए इंटू बी, उसका कौन सा स्क्वायर रूट। मैंने यहां मेंशन कर दिया है कि ए क्या है, प्रथम पद, फर्स्ट टर्म किसका, जीपी का, एंड बी is अंतिम पद जिसको एल भी कहते हैं, किसका, जीपी का।
आओ एक ही एग्जाम्पल को हम दो तरह से समझ लेते हैं। यहाँ मैंने जो सीरीज ली है वो जानबूझ के जीपी ली है ताकि इसी को उठा के ऐसा बता सकूं, लेकिन इस फार्मूले में कोई ज़रूरी नहीं है कि ये जीपी हो। ये मान लो यहाँ टू होता, या फाइव होता, या सिक्स होता, या टेन होता, या इलेवन होता, या नाइन्टी होता, कुछ भी होता तो भी ये फार्मूला हर जगह एप्लीकेबल है, ठीक है। लेकिन हमने जीपी इसलिए लिखा क्योंकि हमको कंसेप्ट समझना है। तो अब यदि मैं इस फार्मूले पे चलता हूं, नॉर्मली लोग क्या करते हैं, दो वैल्यू के लिए जीएम का फार्मूला डिस्कस करते हैं। कोई जरूरी थोड़ी ना है वो दो वैल्यू के लिए पूछे, वो मोर देन टू वैल्यू, दो से अधिक वैल्यू दे देगा, आप मना थोड़ी कर सकते हैं वहां पे। तो हमको हर तरीके से क्वेश्चन आना चाहिए, है ना। तो यहाँ one two three four five six seven, seven values है, सात मान है, उसका हमको जीएम पता करना। अब सपोज हम करते हैं कि यहाँ पर ये श्रेणी जीपी नहीं है, तो जीपी नहीं है, फिर हम ये वाला फार्मूला अप्लाई कर देंगे कि भाई जितनी भी वैल्यूज है सभी का मल्टीप्लाई कर दो, गुणा कर दो, और घात में क्या लिख दो, एक बटे सात, एक बटे में सात क्यों लिखा, एक बटे पदों की संख्या, नंबर ऑफ टर्म्स कितने नंबर है, सेवन है, तो एक बटे सात लिख दिया। सभी को मल्टीप्लाई करो दोस्तों अच्छे से। अब यहाँ सिंपल बनाने के लिए मैंने जीपी में लिया है, तो ये two to the power one है, फोर को two to the power two, eight क्या है दोस्तों, two to the power three, अच्छा सिक्सटीन क्या है, two to the power four, और थर्टी टू क्या है, two to the power five, अच्छा सिक्सटी फोर क्या है, two to the power six, very good, और one twenty eight two to the power seven. तो ऐसे हम टू की पावर में कन्वर्ट करके, कब कुछ टू की पावर वाले वैल्यू होती है, कुछ थ्री, तो पावर में कन्वर्ट करके करने में आपको ज़्यादा बेनिफिट होता है ना। और इसकी whole power one upon seven, फिर अगेन रिपीट कर रहा हूँ, सेवन क्या है, पदों की संख्या, नंबर ऑफ टर्म्स जो कि सेवन है। अब यहाँ चूंकि बेस सेम है, सभी पावर को ऐड कर लेंगे, seven six five four three two one, जब सभी को ऐड करेंगे that will be twenty eight, तो टू की टोटल पावर कितनी हो गई, ट्वेंटी एट, और whole power one upon seven है। हम लोग जानते हैं ये भी पावर, ये भी पावर, पावर और पावर के बीच में कौन सा साइन होता है, मल्टीप्लीकेशन का, तो twenty eight into one by seven, seven से ट्वेंटी एट को कैंसिल कर दो, फोर टाइम चार बार, तो टू टू दी पावर क्या बच गया, four, that will be sixteen, sixteen आएगा। अब इसने एक एग्जाम्पल दिया, पता चले ये तो और भी छोटा बड़ा सा एग्जाम्पल दिया आपका आईक्यू चेक करने के लिए, आपकी आप इसका जो है वो जीएम बताइए, Geometric Mean. अब पता चले हमको ये फार्मूला पता नहीं है तो हम इतनी लंबी चौड़ी कथा कहेंगे, है ना। ये फार्मूला पता है तो हम देखेंगे कि यार इसमें जो है कांस्टेंट वैल्यू मल्टीप्लाई हो रही क्या, जैसे दो में दो मल्टीप्लाई किया चार, चार में दो मल्टीप्लाई किया आठ, तो एक फिक्स्ड राशि को मल्टीप्लाई करके कोई सीरीज बनाते हैं तो वो जीपी कहलाती है। तो फिर हम बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे, हम बोलेंगे भाई जीपी है तो सारी वैल्यूज का मल्टीप्लीकेशन ना करो, समय बर्बाद ना करो, आप तो फटाफट इसकी दो वैल्यू पे ध्यान दो, एक पहली वाली और एक लास्ट वाली। हम लोग अच्छे से जानते हैं सभी लोग कि यहाँ पर हमको दो ही वैल्यू की जरूरत लगती है। कौन कौन सी दो वैल्यू है, एक पहली वाली, पहली वाली को अपन क्या कहते हैं ए, जैसे ये ए हो गया। लास्ट वाली को क्या कहते हैं बी। तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं और दोनों को मल्टीप्लाई करके power one by two, A into B to the power one by two, ऐसा हो जाता है। बहुत सिंपल है।
तो बताओ इसकी फर्स्ट टर्म क्या है, टू है, लास्ट वाली क्या है, वन ट्वेंटी एट है। दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, two into one twenty eight, power में वन बाय टू, क्यों जितने जितनी वैल्यू रहेगी घात में उतनी रहेगी, एक बटे दो, तीन होती तो एक बटे तीन होता। अब दो की घात एक कर दो, वन ट्वेंटी एट को भी दो की घात में बदल दो, आप दो की घात सात हो जाएगा, पूरे की घात एक बटे दो हो गया। अब दो की टोटल घात सात और एक आठ हो गई, पूरे की घात एक बटे दो, इसमें इस घात और इस घात में गुणा हो जाएगा तो आठ गुणा एक बटे दो, दो से आठ कैंसिल कर दो चार बार, two to the power four that is sixteen. ऐसे करके मैंने आपको दो बताया। तो जनरली आपने नोटिस किया होगा सभी ने कि मैक्सिमम लोग डिस्कशन करते हैं कि ए और बी दो वैल्यू है तो, लेकिन हमको हर स्थिति के लिए तैयार रहना है। यदि दो वैल्यू आती है तो भी हम बता सकते हैं, और वैल्यू दो से ज़्यादा हो, यदि दो वैल्यू है तो दोनों फार्मूले एक ही हो जाएंगे। ये दोनों फार्मूले की यूटिलिटी कब समझ में आएगी, जब नंबर ऑफ टर्म पदों की संख्या दो से ज़्यादा हो, तब फिर ये फार्मूला और ये फार्मूले का इंपॉर्टेंस आपको समझ में आएगा। बताओ ये फार्मूला कब यूज करोगे, जब श्रेणी जीपी गुणोत्तर श्रेणी बनेगी। पता चले जीपी नहीं बनी, ये वाला यूज कर लेना। क्लियर हो गई बात अपने को। आइए अब हम लोग आगे देखें। तो ये हमने जो हमारा गुणोत्तर माध्य वाला पोर्शन था, Geometric Mean वाला, उसमें हम लोगों ने ये देखा है। अब हम गुणोत्तर माध्य वाले पोर्शन में ही एक और इंपॉर्टेंट फार्मूला है, हम उस इंपॉर्टेंट फार्मूले को अब डिस्कशन करने जा रहे हैं। तैयार हैं सब लोग? ओके। तो अब हम कौन सा फार्मूला डिस्कस करने जा रहे हैं दोस्तों? अब हम सर्वानुपात मतलब कॉमन रेशियो का फार्मूला डिस्कस करने जा रहे हैं। सिंपल है, कॉमन रेशियो का फार्मूला डिस्कस करना। जो फर्स्ट टर्म है उसको आप ए ले लो, लास्ट को बी ले लो। चलो थोड़ी देर के लिए अपन सपोज करते हैं ए और बी के बीच में जो वैल्यू है, जो टर्म है, सपोज थोड़ी देर के लिए वो तीन है, तीन गुणोत्तर माध्य है ना, तो एक को जी वन, एक को जी टू और एक को जी थ्री लिख लो। क्या इतना समझ आया? ओके। अब एक चीज मैं आपसे पूछना चाहता हूं, थोड़ी देर के लिए आप G one, G two, G three को भूल जाओ, आप टोटल जो वैल्यू है काउंट करके दिखाओ, तो एक, दो, तीन, चार और पाँच, तो टोटल, टोटल वैल्यू कितनी है? पाँच है। तो जो टोटल नंबर ऑफ टर्म होती है उसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं दोस्तों? एन से, करेक्ट है ना। और अब इन टोटल में से साइड वाली दोनों वैल्यू को आप छोड़ दो थोड़ी देर के लिए, ए को छोड़ दो, बी को छोड़ दो, तो राइट साइड वाली दोनों को छोड़ेंगे तो बची हुई जो भी वैल्यू है क्या उसको बीच वाली वैल्यू बोलेंगे, और उसको हम एम से डिनोट करते हैं। तो वो कितनी होगी? एक, दो, तीन। तो एम कितना आएगा? एम आपका आ जाएगा उससे दो कम, मतलब एम, एम होगा आपका थ्री। तो यहाँ एम क्या है? नंबर ऑफ जी एम्स, मतलब Geometric Means, मतलब बीच में आने वाले पदों की संख्या। तो आपको एक रिलेशन परमानेंट दिमाग में होना चाहिए कि एम मतलब बीच में जो पद आएंगे वो पद कितने होंगे? बोले जितने भी टोटल वैल्यू होगी उसमें से दो कम। बोले दो कम क्यों करेंगे? बोले टोटल वैल्यू में से दो राइट साइड वाले दो आप कम कर देते हो तो उन दोनों को छोड़ के बीच में जो भी वैल्यू है सारी मिड वैल्यू कहलाती है, इसीलिए उसको एम से डिनोट कर देते हैं।
अब इसका उल्टा एन, बोले एन को कैसे डिफाइन करेंगे? बोले एन होती है टोटल नंबर ऑफ टर्म। बोले टोटल का क्या मतलब? बोले जो मिड वैल्यू, बीच वाली वैल्यू वो तो उसमें शामिल है ही, लेकिन आइड साइड वाली पहली और आखिरी वैल्यू भी शामिल है। तो मिड वाली को एम कह दो और पहली और आखिरी मतलब दोनों को शामिल कर लो तो एम प्लस टू हो जाएगा। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको हेल्प करती रहती है ना। आओ अब आगे बढ़ता है। तो यहां मैं आपसे डिस्कस करता हूं कि आपको एक फार्मूला पहले से ही जो जनरल फार्मूला हमने देखा था उसी टाइम पे देख लिया था, एल बराबर A into R to the power N minus one. इसी से हम आर का फार्मूला भी डिराइव कर सकते हैं। बहुत सारे तरीके हैं इसके, है ना। तो आप लोगों को किसकी वैल्यू पता करना दोस्तों? आर की, करेक्ट। अब जब आर की वैल्यू मुझे पता करना है तो एक बात तो मुझे समझ में आती है कि आर को छोड़ के बाकी सबकी साइड चेंज करनी पड़ेगी। तो एक बात मुझे बताओ, क्या एल को मैं बी लिख सकता हूं? क्योंकि बी और एल दोनों एक ही है, इसी को बी कहते हैं, इसी को एल कहते हैं, जो मैंने यहाँ नोट भी किया है ना। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले बी लिख दिया ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। अब मुझे तो आर की वैल्यू पता करना है भाई, तो मैं ए को उधर ट्रांसफर कर दूंगा तो ए उधर चला जाएगा, इधर ऊपर था इधर जाके नीचे हो गया। अब क्या बच गया? R to the power N minus one. अब मुझे तो पता है, मुझे तो आर की वैल्यू पता करना है, तो मैं फिर यहाँ आर को छोड़ के इस पावर को उधर ट्रांसफर कर दूंगा। मैं जानता हूं कि पावर इधर एन माइनस वन है तो उधर जाके one upon N minus one होगी ना, पावर उधर जाके पलट जाती है। तो बी अपॉन ए की पावर में one upon N minus one ये आर आ जाएगा। अब अच्छे से मैं जानता हूं कि यहां पर मुझे इस केस में Geometric Mean वाले टॉपिक में वो एन नहीं देगा, वो क्या देगा? एम देगा, मतलब मिड वैल्यू की बात करेगा। तो एन को रिप्लेस कर दो आप, एन को क्या लिखोगे? एम प्लस टू, एन मतलब टोटल पद, टोटल पद मतलब बीच वाला प्लस दो, M plus two minus one, दो में से एक कम कर लो दोस्तों तो प्लस का वन बच जाएगा। तो ऐसे करके B upon A to the power one upon इन दोनों का हिसाब प्लस वन, तो ये आ जाएगा एम प्लस वन। तो finally formula R equals to B upon A to the power one upon M plus one, मतलब आर बराबर बी बटे ए की घात एक बटे एम प्लस वन। ये आपने दूसरा फार्मूला डिस्कस किया। ये फार्मूला भूल भी जाए तो आप इस वाले फार्मूले को यूज कर लो और एन की वैल्यू निकाल लेना और बाद में एन को हटा के आप एम प्लस टू लास्ट में लिख देना तो भी आपका आंसर आ जाएगा। तो ऐसे अभी आप लोगों ने बताओ कितने फार्मूले डिस्कस किए? दो फार्मूले डिस्कस किए। सबसे पहला जो फार्मूला था जीएम का था A into B to the power one by two या रूट ए बी, ये वाला फार्मूला था आपका, है ना। अच्छे से समझ में आया सभी को? ओके। अब इस वाले फार्मूले में एक और नई चीज मैं आपको नेक्स्ट उसमें दिखाता हूं, अच्छे से समझना आप लोग, है ना। चलिए अब मैं थर्ड फार्मूले की तरफ आपको लेके चलता हूं, आप उस थर्ड फार्मूले पे चले तो हम आगे की बात कर लेते हैं। ओके दोस्तों, तो थर्ड फार्मूले पे हम लोग चल रहे हैं, उसको डिस्कशन कर लेते हैं बहुत अच्छे से, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए क्योंकि इसके ऊपर भी बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं और आप आराम से बना सको, ऐसी मैं कोशिश करूंगा आपके लिए, है ना। चलिए तो अब हम थर्ड फार्मूला डिस्कस कर रहे हैं। मैंने हर चीज़ को प्रॉपर लिख दिया है, इसलिए लिखा है ताकि आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना रहे, सिंपल क्वेश्चन तो छूटना ही नहीं चाहिए।
एमवा गुणोत्तर माध्य ज्ञात करने का सूत्र है, formula of mth geometric mean in case of GP. स्वाभाविक है जीपी की बात करेंगे दोस्तों। अब हम ये जो फार्मूला डिस्कशन करने वाले हैं और जो पहले हमने फार्मूला डिस्कस किया था जीएम, अभी जो पहला A into B to the power one by B, one A G M equals to A into B to the power one by two, इस फार्मूले में और अभी जो पता करने वाले उस फार्मूले में क्या डिफरेंस है मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। जैसे मैंने सपोज किया कि ए और बी मतलब पहले और आखिरी पद के बीच में तीन जी एम है, सपोज उसको मैंने G one G two G three लिखा। अब ये जो मेरा फार्मूला था ना दोस्तों, A into B to the power one by two, कि पहला वैल्यू और लास्ट वैल्यू दोनों को इंटू करके वन बाय टू कर दो, तो इससे हमेशा एग्जैक्टली सेंटर वाली अपने को टर्म पता चलती, एग्जैक्टली सेंटर वाली, हम जिस स्थान को चाहें उस स्थान की वैल्यू पता नहीं चलती। मतलब यदि मैं बोलूं कि यहां पर एग्जैक्टली सेंटर क्या है, जी टू, तो ये जी टू क्या हो गया आपका, ये जी टू हो गया आपका, इस जी टू को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, ये जी टू हो गया आपका ए इंटू बी का रूट, मतलब इसका और इसका गुणा करके इसका स्क्वायर रूट ले लेंगे तो जी टू मिल जाएगा। तो भाई जी टू तो आपने पता कर लिया है ना, मतलब एग्जैक्टली सेंटर वाली टर्म पता करने की मेथड तो आपने नंबर वन वाले फार्मूले में देख ली, बट पता चले कि वो आपको सेवन जी एम दे दे, बोले दोनों के बीच में सात गुणोत्तर माध्य और बोले छठवां बताओ, सातवां बताओ, पांचवां बताओ, मतलब पर्टिकुलर प्लेस देके बोलेगा मुझे इसी प्लेस वाला मीन चाहिए, तो फिर आपको ये वाला फार्मूला वहां काम करने वाला नहीं। इसके लिए अब हम एक नया फार्मूला देखेंगे, सिंपल है, आइए डिस्कस करें अपन, ठीक है दोस्तों। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो मैंने बोला कि पहली वैल्यू ए, पहला पद ए है, लास्ट वाला पद बी है, तो और बीच में हमने कितने थोड़ी देर के लिए मान लिए, तीन, जी वन जी टू और जी थ्री, ऐसे तीन हमने गुणोत्तर माध्य जी एम मान लिए। चलो मैं आपसे पूछता हूं, क्या मैं इसको पहला पद मतलब टी वन कह दूं? आपको पता ही है पदों को किससे दर्शाते हैं, टी से, टर्म है ना, टर्म मतलब पद। ये पहला पद हो गया टी वन, ये दूसरा टी टू, ये तीसरा टी थ्री, ये टी फोर चौथा, या इसको मैं आप कहो तो टी फाइव भी कह सकता हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं, बट मैंने आपको समझाने के लिए इसको एल लिख दिया ताकि आप फिर एक बार समझ सको बी और एल दोनों एक ही है, दोनों में फर्क नहीं है। ओके डन। अब मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, बताओ यदि ये बोले ये कौन सा पद है, कौन से नंबर की टर्म है, तो बोले सेकंड नंबर, बट कोई बोले ये मीन कौन से नंबर का, बोले मीन तो पहला है क्योंकि मध्य की शुरुआत तो यहाँ से हुई, ये तो बगल वाला पद है, तो ये तो बगल वाला है तो मीन की शुरुआत तो यहाँ से होगी ना। तो आपको एक बात समझ में आना चाहिए कि जो जीवन है, जो पहला गुणोत्तर माध्य है, वास्तव में गुणोत्तर श्रेणी का पहला नहीं दूसरा पद है। जो दूसरा गुणोत्तर माध्य है वो वास्तव में गुणोत्तर श्रेणी का दूसरा नहीं तीसरा पद है। जो तीसरा गुणोत्तर माध्य है वास्तव में श्रेणी का कौन सा पद है दोस्तों, वास्तव में वो चौथा पद है, है ना। समझ में आया आपको? आओ शुरू करें। तो आपको पहले से पता है, आप एक फार्मूला जानते हो, इसका जनरल फार्मूला है कि एनथ टर्म का फार्मूला क्या है, A R to the power N minus one. It means यदि कोई बोलेगा टी वन तो टी वन क्या होगा, A R to the power zero. कोई बोलेगा टी टू तो टी टू क्या होगा, A R to the power one. इस तरह से आपको ये फार्मूला पहले से मालूम है दोस्तों। तो बताओ फिर जब जी वन क्या है, टी टू, और टी टू मतलब A R to the power one, जो भी प्लेस हो, जो भी यहाँ पोजीशन होती है आर की घात उससे एक कम, और जी टू क्या है? टी थ्री है, मतलब दूसरा गुणोत्तर माध्य जो है वो तीसरा पद है, तो पद तीसरा है तो घात में दो है। तीसरा गुणोत्तर माध्य मतलब पद चौथा होगा, पद चौथा है तो घात में आ, क्या हो जाएगा, एक कम मतलब तीन। तो यहाँ मुझे एक बात समझ में आ गई कि जी वन मतलब A R to the power one, G two मतलब A R to the power two, G three मतलब A R to the power three. तो यहाँ पर जी वन क्या हो गया, A R to the power one, G two क्या हो गया, A R to the power two, G three A R to the power three. मतलब मुझे एमवें स्थान का गुणोत्तर माध्य चाहिए तो मैं A R to the power M ही करूंगा, माइनस वन नहीं करूंगा। जबकि आप लोग ध्यान दे रहे हैं कि मुझे एनवा पद चाहिए तो मैं एन नहीं एन माइनस वन। मतलब यदि कोई गुणोत्तर श्रेणी का पांचवा पद बोले, फिफ्थ टर्म बोले, तो हम A R to the power five नहीं A R to the power four बोलेंगे। लेकिन कोई पांचवा गुणोत्तर माध्य मतलब फिफ्थ जी एम बोले तो हम ए आर की घात चार नहीं ए आर की घात पांच। तो क्या कंक्लूजन है? बोले सर सिंपल सी चीज है, यदि हमको गुणोत्तर माध्य बोले तो जो भी गुणोत्तर माध्य का स्थान है आर की घात उतनी करना, एक कम नहीं करना, पर पद के केस में आर की घात एक कम करना। ये हमारा सिंपल कंसेप्ट हुआ है ना। तो ऐसे करके आपने फार्मूला देख लिया G M A R to the power M. अब मर्जी आए उस स्थान का, कोई बोले सातवां तो जी सेवन ए आर की घात सेवन, कोई बोले दसवां जी दस ए आर की घात दस, मतलब जिस भी प्लेस का मर्जी आए आप जी एम पता कर सकते हो इस फार्मूले के द्वारा। आओ अब हम अपनी प्रैक्टिस की शुरुआत करें दोस्तों, ठीक है। चलिए आ रहा समझ में सबको। अब हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं और उस एग्जाम्पल पे हम आगे की बातचीत शुरू करते हैं। चलिए एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल मैंने आपके सामने लिया, क्लियर है सभी को। थ्री और 81 के बीच दो गुणोत्तर माध्य ज्ञात कीजिए, insert two G M between three and eighty one, very simple. तो थ्री मतलब जो पहले बोले वो पहला पद और जो बाद में बोले वो लास्ट पद, तो ये तीन क्या हो गया ए, 81 क्या हो गया बी। अब इनके बीच में कितने गुणोत्तर माध्य, दो, टू। तो सपोज कर लिया जी वन और जी टू है, तो ए और बी के बीच में जितने भी पद होते हैं उनको अपन किससे डिनोट करते हैं, एम से, क्योंकि मध्य पद होते हैं वो, है ना। तो यहाँ एम कितना हो गया, दो हो गया। अब आप एक बात बताओ, आपको तो मालूम है कि जी एम का फार्मूला भी आपने पढ़ा, A R to the power M, तो पहला क्या होगा, ए आर की घात वन, दूसरा गुणोत्तर माध्य ए आर की घात दो, मतलब आपके पास ए तो है, किसकी कमी है, आर की। चलिए फटाफट आर पता कर लो। आर का फार्मूला आपने अभी पढ़ी रखा है। आर का फार्मूला क्या है, आर बराबर बी अपॉन ए और टू the power मतलब उसकी घात में एक बटे एम प्लस वन। फटाफट वैल्यू बता दीजिए मुझे, बी मतलब क्या होता है, लास्ट वाली वैल्यू एटी वन रख दीजिए। अच्छा ए क्या है, फर्स्ट वाली वैल्यू है ना, तो ये क्या है, थ्री है, रख दीजिए आप एटी वन अपॉन थ्री। चलिए one upon M plus one, ध्यान रखना टोटल वैल्यू, टोटल टर्म कितनी है, एक दो तीन और चार, लेकिन चार नहीं रखना, बीच में जो वैल्यू है वो कितनी है, दो, तो एम दो प्लस वन, क्लियर। तीन से एटी वन को कैंसिल कर दो, ट्वेंटी सेवन बार कैंसिल होगा, वन अपॉन थ्री हो गया। अब यहाँ ट्वेंटी सेवन है, इसको थ्री की पावर में तीन की घात में कन्वर्ट कर दो, तीन की घात तीन। हम जानते हैं ये भी घात है, ये भी घात है, घात और घात मतलब पावर और पावर के बीच में गुणा होता है, तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, आर क्या आ जाएगा तीन, सिंपल। जैसे ही आर आया फटाफट, कोई बोले पहला गुणोत्तर माध्य मतलब आर की घात एक, ए मतलब तीन, आर तीन, तीन तिया नौ। दूसरा गुणोत्तर माध्य बोले आर की घात दो, ए बी तीन, आर तीन, तीन की घात दो, नौ आएगा, नौ और तीन का गुणा कर लो ट्वेंटी सेवन। ये आपको सिंपल तरीके से मैंने बता दिया। आइए अब हम कुछ और एग्जाम्पल देखें ताकि ये गुणोत्तर माध्य वाला जो आपका टॉपिक है वो बहुत अच्छे से तैयार हो जाए और आपको बिल्कुल भी दिक्कत ना आए, है ना। सिंपल टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी आता है, इसीलिए आप अच्छे से इसकी तैयारी कर लें, कोई डाउट आपको नहीं रहेगा, ऐसी हमारी पूरी कोशिश यहाँ पर होगी। ठीक है, करें स्टार्ट, कोई तकलीफ तो नहीं आप लोगों को। चलिए अब मैं आपको एक और क्वेश्चन आपके सामने रखता हूं। मैं आपको दो वैल्यू दे रहा हूं, ये पहली और एक लास्ट वाली, आप डरो नहीं, कोई टिपिकल टफ नहीं है ना। इन दोनों का गुणोत्तर माध्य आप बताइए साहब, ठीक है। तो जब भी आप दो वैल्यू बता के गुणोत्तर माध्य बताओगे तो हम तो जानते हैं पहले वाले को हम ए कहेंगे और बाद वाले को बी कहेंगे, दोनों का गुणा करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, घात में एक बट दो, या दोनों का गुणा करके वर्गमूल, जो मर्जी आए बोल दो आप, है ना। तो हम लोग इसमें वैल्यू रखते हैं, ए मतलब पहली वैल्यू क्या है, ए की घात तीन बटे बी की घात तीन, बी मतलब लास्ट वाली क्या है, ए बटे बी, और चूंकि दो वैल्यू है तो घात में एक बट दो, बार बार रिपीट कर रहा हूँ, तीन होती तो ए बी सी घात में एक बट तीन हो जाता। चलिए अब हम यदि ए यहाँ और यहाँ होता तो कैंसिल करते, यहाँ बी और यहाँ बी होता तो कैंसिल होता, बट यहाँ कैंसिल होने वाला नहीं है, मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए, गुणा कर दो, तो बताओ ए की घात तीन है और ए की घात एक है, तो टोटल ए की घात तीन और एक चार। इसी प्रकार बी की घात नीचे नीचे देख लो, तीन है और यहाँ क्या है एक है, तीन और एक चार, बी की घात चार हो गई, पूरे की घात एक बट दो है ही अपना। अच्छा बताओ क्या ए और बी दोनों की घात एक जैसी है तो कॉमन लेके इसको बाहर निकाल देता हूँ, मतलब दोनों की घात चार हो गई और पहले से बाहर घात एक बट दो है तो दोनों घातों में गुणा हो जाएगा, दो से चार कितनी बार कैंसिल, दो बार, तो A upon B to the power two ये आंसर आ गया। चाहो तो इसको वापस अलग अलग कर दो ऐसे करके, है ना, बहुत सिंपल। तो ऐसे करके आपने यदि दो वैल्यू देवे और उसका गुणोत्तर माध्य पूछे, कोई कंफ्यूजन नहीं, दोनों का गुणा करके घात में एक बट दो लगा दो या दोनों का गुणा करके उसका वर्गमूल स्क्वायर रूट ले लो, वेरी सिंपल। चलिए अब एक और एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं, है ना, ठीक है। चलिए अब ये जो एग्जाम्पल हम लोग देखने जा रहे हैं इसको भी समझो। यहाँ हमको तीन वैल्यू दिए, थ्री टू के फोर लिखा है, यदि थ्री टू के फोर गुणोत्तर श्रेणी में हो तब के बताइए, if three two K four are in AP then find the value of K, ठीक है। चलिए अब यहाँ थ्री टू के और फोर, यहाँ ये तो वो सिंपल क्वेश्चन है, जब बड़ा क्वेश्चन बनाए तो भी आपको रुकना नहीं चाहिए, इसलिए मैं आपको प्रॉपर समझा रहा हूं, आप पूरा अच्छे से ध्यान दे देना, है ना। तो यहाँ पर पहली वाली वैल्यू को ए बोल देना, बाद वाली को बी बोल देना। ध्यान रखना वो हमेशा जो आपको वैल्यू देगा ना यहाँ पे वो विषम देगा, विषम मतलब ऑड, ताकि बीच में एक पद आ सके। तो बताओ यहाँ एक दो और तीन, तीन है ना, तो बताओ नंबर ऑफ टर्म जो है एन है, जो नंबर ऑफ टर्म है that is three. अब थ्री क्या है, हिंदी में बोलो तो विषम, और इंग्लिश में कहो तो ऑड है, जानबूझ के ऐसा ही देगा। तो आप बस ये देख लेना कि एग्जैक्टली सेंटर में कौन सी टर्म है दोस्तों। जो टर्म एग्जैक्टली सेंटर में होगी वो जीएम, वो उसका गुणोत्तर माध्य होगा, क्योंकि गुणोत्तर माध्य का मतलब ही होता है सेंटर वाली टर्म। और ये पहला और ये लास्ट हो जाएगा। आपको पता ही है जीएम का फार्मूला, जीएम क्या होता है, ए इंटू बी का स्क्वायर रूट, ठीक है। तो जीएम किसको बोलते हैं, जो बीच में आता है वो जीएम, एग्जैक्टली जो बीच में आता है वो ध्यान रखना ना। तो ये टू के हो गया, ए मतलब पहला वाला पद तीन, बी मतलब लास्ट वाला चार हो गया। तो ये टू के को तो रहने दो यहाँ पे, तीन और चार का मैंने गुणा करने का सोचा तो तीन को तो मैं बाहर निकाल नहीं सकता, लेकिन चार का स्क्वायर रूट कितना आएगा, दो आएगा, उसको बाहर निकाल दिया, अंदर क्या बच गया, तीन हो गया। इधर भी दो गुणा में था, इधर भी दो गुणा में था, दो से दो को कैंसिल कर दिया, what is the value आपके, तो के की वैल्यू हो गई रूट तीन, वर्गमूल तीन। इस तरह से आपने गुणोत्तर माध्य का टॉपिक बहुत अच्छे से पढ़ा। अब इसके बाद हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेने वाले हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ जीपी, जिसमें से एक क्वेश्चन हर एग्जाम में आता है और बहुत शानदार ट्रिक बनती है, उसको हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में कंप्लीट कर देंगे। इसके बाद फिर हम बहुत बढ़िया टॉपिक शुरू करने वाले हैं, लॉगरिथम लॉग। Thank you.